आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने आज भारतीय जनता पार्टी के चवालीसवें स्थापना दिवस को वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से संबोधित किया। उन्होंने कहा कि सामाजिक न्याय केवल एक राजनैतिक नारा नहीं है, बल्कि भारतीय जनता पार्टी के लिए एक आस्था का मूल मंत्र है। उन्होंने कहा कि अनेक राजनैतिक दलों ने सामाजिक न्याय के नाम पर जन सेवा के बदले केवल अपने परिवार का हित सुनिश्चित किया है। श्री मोदी ने भ्रष्टाचार, भाई भतीजावाद और कानून तथा व्यवस्था के समक्ष आने वाली अड़चनों से निपटने की प्रतिबद्धता दोहराई। श्री मोदी ने कहा कि आज भारतीय जनता पार्टी देश में एक नई राजनैतिक संस्कृति का नेतृत्व कर रही है। एक भारत श्रेष्ठ भारत पार्टी का लक्ष्य और मंत्र रहा है। प्रधानमंत्री ने पार्टी को मजबूत बनाने में असंख्य कार्यकर्ताओं की सेवाओं और त्याग बलिदान का स्मरण किया। उन्होंने कहा कि हमें केवल चुनाव जीतने तक सीमित नहीं रहना चाहिए, बल्कि हमारा लक्ष्य लोगों का हृदय जीतना होना चाहिए। इधर प्रदेश कार्यालय भोपाल में आयोजित कार्यक्रम में पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष और सांसद विष्णुदत्त शर्मा और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान शामिल हुए। भाजपा पिछड़ा वर्ग मोर्चा का जिला मंडल और ग्राम स्तर तक गांव गांव चलो घर घर चलो अभियान आज से शुरू हो रहा है। ये अभियान आगामी चौदह अप्रैल तक चलेगा। वहीं भारतीय जनता युवा मोर्चा द्वारा युवा चौपालों का आयोजन किया जा रहा है। ये अभियान बीस अप्रैल तक प्रदेश में निरंतर जारी रहेगा। रिजर्व बैंक ने आज घोषणा की है कि वो जनता के लिए दावा रहित जमा धनराशि का पता लगाने के लिए एक केंद्रीकृत वेब पोर्टल विकसित करेगा ताकि लाभार्थियों को अपनी जमा राशि वापस पाने में मदद मिल सके। वर्तमान में जमाकर्ताओं और लाभार्थियों को ऐसी जमा राशि का पता लगाने के लिए कई बैंकों की वेबसाइटों की छानबीन करनी पड़ती है। दावा रहित जमा धनराशि एक ऐसा खाता है जिसमें जमाकर्ता दस साल या उससे अधिक समय तक कोई भी निवेश या धन की निकासी या अन्य लेन देन नहीं करता है और इसे निष्क्रिय मान लिया जाता है। हाल ही में सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों ने लगभग पैंतीस हजार करोड़ रुपए दावा रहित जमा धनराशि के रूप में रिजर्व बैंक को हस्तांतरित किए हैं। रिजर्व बैंक ने वित्तीय वर्ष दो हजार तेईस चौबीस के लिए पहली द्विमासिक मौद्रिक नीति समीक्षा में नीतिगत दरों में कोई बदलाव नहीं किया है। आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास की अध्यक्षता में छह सदस्यों की मौद्रिक नीति समिति ने विशेषज्ञ अनुमानों के विपरीत दरों में परिवर्तन नहीं करने और रेपो रेट दर छह दशमलव पांच प्रतिशत पर ही रखने का फैसला किया। स्थायी जमा सुविधा एसडीएफ दर छह दशमलव दो पांच प्रतिशत और एमएसएफ दर और बैंक दर छह दशमलव सात पांच प्रतिशत बनी रहेगी। मौद्रिक नीति समिति की अगली बैठक इस साल छह से आठ जून तक होगी।
प्रदेश में बीते 24 घंटों के दौरान कोरोना के 26 नए मामले सामने आए हैं, जबकि आठ मरीज कोरोना संक्रमण से मुक्त हुए हैं। राज्य में सक्रिय मरीजों की संख्या बढ़कर एक सौ चौवालीस हो गई है। ये जानकारी स्वास्थ्य विभाग ने कल जारी कोविड नाइन्टीन बुलेटिन में दी। प्रदेश में संक्रमण की दर दो दशमलव आठ है। नए मामलों में भोपाल में पंद्रह, इंदौर में छह, खंडवा में तीन, नर्मदापुरम और नरसिंहपुर में एक एक व्यक्ति संक्रमित पाए गए हैं। प्रदेश भर में हनुमान जयंती पर विभिन्न आयोजन किए जा रहे हैं। जबलपुर में जगह जगह मंदिरों में पूजा पाठ, हनुमान चालीसा का पाठ, सुंदरकांड और प्रसाद वितरण का आयोजन किया जा रहा है। शिवपुरी में आज हनुमान जयंती के मौके पर प्रसिद्ध हनुमान मंदिर, मंशापूर्ण बाकड़े हनुमान मंदिर, खेड़ापति हनुमान मंदिर में भक्तों की भीड़ रही। बड़वानी में भक्तिभाव से हनुमान जयंती मनाई जा रही है। सतना जिले के रामबन में हनुमान जयंती पर धूम रही। वहीं चित्रकूट में भी जगह जगह कार्यक्रमों का आयोजन किया जा रहा है। वहीं चैत्र माह की पूर्णिमा और हनुमान जन्मोत्सव पर नर्मदापुरम में नर्मदा के सभी घाटों पर श्रद्धालु उमड़ रहे हैं। अब कुछ समाचार संक्षेप में। नर्मदापुरम में अब तक लाडली बहना योजना में इकहत्तर हजार उन्यासी आवेदनों की ऑनलाइन प्रविष्टि की गई है। साथ ही दो लाख इकतालीस हजार सात सौ सड़सठ महिलाओं का ई केवाईसी पूरा किया गया है। आगरमालवा जिला प्रभारी मंत्री यशोधरा राजे सिंधिया ने कल अपने प्रवास के दौरान ग्राम कानड़ में मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना के अंतर्गत शिविर में पहुंची। इस बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।